हेलो एवरीवन, आज डिस्कस करने वाले हैं JPSC के 2003 के एग्जाम के कुछ इंपॉर्टेंट previousyearquestions। ये सारे क्वेश्चन साइंस से स्पेशली रिलेटेड है, तो आपको बहुत ज़्यादा जो है इसमें हेल्प मिलेगा साइंस के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। आने वाले एग्जाम्स के लिए भी ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जेएसएससी और JPSC दोनों एग्जाम में खासतौर पे previousyearquestions कई बार रिपीट कर जाते हैं। तो चलिए देखते हैं, जो पहला क्वेश्चन है वो है लेजर का पूर्ण प्रारूप क्या है। इसमें पूछा गया है जो लेजर का फुल फॉर्म है वो क्या है। ऑप्शन है आपके सामने long amplification by stimulated emission of radiation. दूसरा नंबर जो ऑप्शन है वो है light amplification by stimulated emission of radiation, और तीसरा नंबर ऑप्शन है locally amplified by stimulated emission of radiation, और चौथा नंबर ऑप्शन है light amplification and stimulated emission all radio. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा light amplification by stimulated emission of radiation. यही जो है लेजर का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में रहता है? क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन या फिर फ्लोरीन। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका आयोडीन। आयोडीन जो है वो सामान्य ताप पर भी ठोस अवस्था में रहता है क्योंकि आयोडीन जो है एक नॉन मेटल है। आपको कुछ और भी इसमें इंफॉर्मेशन दे दे, आयोडीन जो है एक नॉन मेटल है, अधातु है, जो अपवाद के रूप में ठोस में रहता है और इसमें चमक भी होती है। साथ में क्लोरीन और फ्लोरीन, क्लोरीन और फ्लोरीन इसे हेलाइड्स कहा जाता है, हेलाइड्स कहा जाता है या फिर ग्रुप 17 के ये जो है एलिमेंट्स हैं और ये बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। फ्लोरीन जो है वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव जो है एलिमेंट है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो लेक्सिकोग्राफी का संबंध किससे है? लेक्सिकोग्राफी का संबंध किससे है? तो ऑप्शन है मानव शरीर की संरचना से या फिर शब्दकोश के संयोजन से, तीसरा नंबर ऑप्शन है गुप्त लिखावट से, और चौथा नंबर ऑप्शन है चित्र और मॉडल के द्वारा पढ़ाना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शब्दकोश के संयोजन से। जो लेक्सिकोग्राफी होता है वो शब्दकोश मतलब जो डिक्शनरी जो होता है उससे रिलेटेड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, प्रकाश की गति मीटर में क्या है? मीटर में पूछा गया है, एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है। तो प्रकाश की जो गति है वो है three into ten raise to power eight metre per second जो है प्रकाश की गति होती है। आगे बात करें अगले क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा बादल अत्यधिक तीव्र वर्षा के लिए उत्तरदायी है? तो अत्यधिक तीव्र वर्षा के लिए जो उत्तरदायी बादल है वो है कपासी बादल। कपासी बादल जो होता है उससे जो है तीव्र वर्षा होती है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का निर्माण हुआ है। ऑप्शन हैं आपके भारत और यूएसए द्वारा, भारत और रूस द्वारा, भारत और जर्मनी द्वारा, या फिर भारत और यूके द्वारा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारत और रूस द्वारा। भारत और रूस ने मिलकर जो है ब्रह्मोस मिसाइल का जो निर्माण है उसे किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो defence research and development organisation DRDO द्वारा बनाया गया मानव रहित एयरक्राफ्ट का नाम क्या है? तो इसका जो एयरक्राफ्ट है जो मानव रहित है उसका जो नाम है वो है लक्ष्य। लक्ष्य नामक जो एक एयरक्राफ्ट है वो मानव रहित बनाया गया है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो एटम में न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। तो एटम में जो है न्यूट्रॉन की खोज की थी वो की थी चैडविक ने। चैडविक ने जो है न्यूट्रॉन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत कौन सा है? आर्किमिडीज का सिद्धांत, न्यूटन के गति नियम, बर्नौली का सिद्धांत या फिर पास्कल का नियम। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पास्कल का नियम। पास्कल का नियम से ही ऑटोमोबाइल के हाइड्रोलिक ब्रेक जो है काम करते हैं। हाइड्रोलिक से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आएंगे उसमें जो है पास्कल का ही नियम यूज होगा, क्योंकि हाइड्रोलिक्स में क्या होता है, जो द्रव होता है, जो फ्लूइड होता है, उसमें जो है जब हम दाब लगाते हैं तो वो चारों ओर फैल जाता है। मान के चलिए ये कोई बॉडी है, उसमें अगर हम लोग ऊपर से प्रेशर लगा रहे हैं तो ये चारों ओर जो है एक्सपेंड होने की कोशिश करेगा, चारों ओर बल लगाएगा। तो इस तरीके से हम लोग इसको समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारी जल का रासायनिक फार्मूला क्या है? ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। H two O, D two O, H two C O three या फिर एच टू एस। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा D two O. D two O जो है वो जो है भारी जल का रासायनिक सूत्र है। और डी टू जो है ये हाइड्रोजन का एक क्या है, हाइड्रोजन का एक आइसोटोप है। आगे बात करें, दूर दृष्टि में पीड़ित व्यक्ति को कठिनाई होती है। दूर दृष्टि जिसको होता है उसको क्या कठिनाई होती है? दूर की वस्तु को स्पष्ट देखने में, पास की वस्तु को स्पष्ट देखने में, या फिर दूर व पास दोनों की वस्तु को स्पष्ट देखने में, या फिर जो अगला क्वेश्चन जो ऑप्शंस है वो है जो इनमें से सभी है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, देखिए क्या होता है, दूरदृष्टि दोष में जो होता है दूर की वस्तु को आंखें देख सकती है लेकिन पास की वस्तु को जो है स्पष्ट रूप से नहीं देख सकती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पास की वस्तु को स्पष्ट देखने में कठिनाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो रुधिर में प्लाज्मा के निर्माण में एंटीबॉडी जो है वो किसके द्वारा निर्माण किया जाता है? ऑप्शन है मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, एसिनोफिल या फिर न्यूट्रोफिल। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लिम्फोसाइट। लिम्फोसाइट के द्वारा जो है एंटीबॉडी का निर्माण किया जाता है। लिम्फोसाइट जो है वाइट ब्लड सेल डब्ल्यूबीसी का एक पार्ट होता है। टोटल पांच पार्ट होते हैं डब्ल्यूबीसी में, उसमें से लिम्फोसाइट एक पार्ट होता है। लिम्फोसाइट का बात करें तो इसमें एक टी टी लिम्फोसाइट होता है, उससे जो है कैंसर होने का खतरा रहता है। जब टी लिम्फोसाइट बढ़ जाता है तो फिर कैंसर होने का खतरा बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑप्शन है फेनोलॉजी, एंथोलॉजी, एग्रोस्टोलॉजी या फिर पैनिलोलॉजी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एथोलॉजी। एथोलॉजी कहा जाता है फूल के अध्ययन को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता क्या होती है? घटती है, बढ़ती है, पहले घटती है, पुनः बढ़ती है, या फिर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो आपको बताते चले कि जब हवा का तापमान बढ़ेगा, मतलब कि हवा में गर्मी बढ़ेगी, तो उसमें जलवाष्प ग्रहण करने की जो क्षमता है वो बढ़ जाएगी। क्यों बढ़ेगी? क्यों बढ़ेगी? क्योंकि इसलिए बढ़ेगी क्योंकि जो वायुमंडल जो है, अगर वो टेम्परेचर उसमें बढ़ा है तो उसमें वाटर ड्रॉप्स पहले से तो होंगे नहीं। वाटर ड्रॉप्स मतलब कि जलवाष्प तो पहले से होंगे नहीं, तो जलवाष्प नहीं होंगे तो उसमें जो है जलवाष्प को ग्रहण करने की क्षमता वो बढ़ जाएगी। लेकिन अगर मान चलिए बरसात में टेम्परेचर कम रहता है तो उसमें क्या होता है, उसमें तो पहले से ही जो है वाटर वेपर्स पहले से रहते हैं, जलवाष्प पहले से रहते हैं, तो उसको और उसमें और भी ज़्यादा जो वाटर वेपर है जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता कम होती है। इसीलिए जो है हवा का तापमान बढ़ता है तो जलवाष्प जो है ग्रहण करने की क्षमता बढ़ जाती है। तो दोस्तों ये था कुछ इंपॉर्टेंट जो एमसीक्यू है प्रीवियस ईयर 2003 JPSC से रिलेटेड। आगे सारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो इसी सीरीज में कवर किए जाएंगे, तो जुड़े रहिएगा इस चैनल के साथ। और साथ ही साथ जितने भी previous previous year specially science के क्वेश्चन है उनको देखते रहिएगा, ताकि आगे आने वाले जो jssc CGL का एग्जाम होगा या फिर JPSC के जो सातवीं, आठवीं और नौवीं आने वाली है उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको मदद मिलेगा। तो आज का वीडियो यहीं तक। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद।